हिसार जिले में टिड्डी दल का हमला हो चुका है। राजस्थान से बिखरा हुआ दल हिसार जिले में घुस चुका है। टिड्डियों को लेकर जिला प्रशासन की 10 टीमें रात भर लगी हुई हैं, परंतु अभी टिड्डी दल हिसार में खत्म नहीं हुआ। टिड्डी दल हिसार के तलवड़ी, बादशाहपुर, बासड़ा, मुकलान, पनिवार, गोरछी, चौधरीवास, सरसाना में पहुंच चुका है। टिड्डी दल के आने को लेकर गांव में हड़कंप मचा हुआ है। आपको बता दें कि टिड्डी दल की सूचना मिलने के बाद किसान थालियां, पीपे, ड्रम, पटाखे लेकर खेतों में पहुंच गए और वहां जाकर बजाने शुरू कर दिए। इसी बीच जिले के प्रशासनिक अधिकारियों की अलग 10 टीमें मौके पर गांव में पहुंची। इसी बीच डिप्टी स्पीकर ने रणबीर गंगवा ने मौके पर दौरा किया और किसानों से सारी जानकारी हासिल की। उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन की टीमें टिड्डी दल को खत्म करने के लिए लगी हुई हैं। कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव किया जा रहा है और रात भर दवाइयों से छिड़काव किया गया। उन्होंने कहा कि अभी टिड्डी दल से किसानों की ज्यादा फसलों को नुकसान नहीं हुआ है। आपको बता दें कि चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति समर सिंह ने पिछले दिनों आगाह किया था कि हिसार में हरियाणा व हिसार में टिड्डी दल का हमला हो सकता है। टिड्डी दल अफ्रीका में से चलकर आया है। वह ओमान, ईरान, पाकिस्तान से राजस्थान व राजस्थान से हरियाणा में प्रवेश करते हैं। हिसार से Samachar Express की रिपोर्ट।
कल लगभग 12:30-1 बजे राजस्थान के लगता गांव है मेरे यहाँ, हमारे साथ ही बासड़ा के साथ लगता हुआ, वहाँ से बासड़ा और गावड़ के बीच में जो खेत थे उनके अंदर यहाँ टिड्डी दल ने जो है एंट्री की थी। और जैसे ही ग्रामीणों के फ़ोन आए, पता लगा, तुरंत मैंने कृषि अधिकारियों से संपर्क किया, प्रशासन के लोगों को भी कहा और प्रशासन की पूरी टीम को लेकर के मैं खुद भी वहाँ पे पहुँचा और तमाम जो कृषि अधिकारी है और उन्होंने इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी के जो डॉक्टर हैं उनको भी वहाँ मौके पर बुलाया और लोगों को अवेयर किया कि अभी दिन के अंदर तो, क्योंकि दिन के अंदर उड़ती है, इसलिए दिन के अंदर तो आप कोई भी ढोल, डीजे या पिप्पे या परात, थाली जो भी बजा करके उनको भगाने का काम किया तमाम जो है किसानों ने। और उसके बाद में शाम को जो उनका जो पड़ाव था, क्योंकि शाम को ये बैठती है सारी, ये गावड़ गांव के अंदर बनी के अंदर बैठी थी और वहाँ 4 गाड़ियाँ जो है फायर ब्रिगेड की और ले जा करके उनके ऊपर स्प्रे करवाया गया। और इसके साथ साथ जो बासड़ा गांव के कुछ उसके एरिया के अंदर बैठी थी, वहाँ भी किसानों को दवाइयाँ दी गई। वो अपने जो स्प्रे पंप जो होते हैं ट्रैक्टर वाले, उनको ले जा करके उनके ऊपर स्प्रे करवाया गया। और आज के दिन अभी तक कोई टिड्डी हमारे इस ज़िले के अंदर भी नहीं है। जो कल हम जैसे अभी जो टिड्डी जहाँ भी बैठती है शाम को, ये रात को अंधेरा होते ही बैठ जाती है और वहाँ पे ऑपरेशन किया जाता है सरकार की तरफ से। ये भी जो जहाँ तक मुझे लगता है कि कहीं राजस्थान के अंदर कहीं न कहीं कोई शाम को ऑपरेशन किया होगा, उसमें 20-30% जो बच जाती है वो आई थी। तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं, कुछ नुकसान तो हुआ है, लेकिन अधिकारियों के चुस्ती के कारण, समय पर रहते संभालने के कारण और रात को जिस तरीके से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां और उसके अंदर 12-13 स्प्रे पंप लेकर के जो उसके ऊपर छिड़काव करने का काम किया, उससे उनके ऊपर काबू पा लिया गया है। आज के दिन मैं समझता हूँ कि कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हमारा यहाँ का जो है नहीं हुआ है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.